दोस्तों, बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा संबंधित चलिए न्यू अपडेट देख लीजिए। आप लोगों का जितना भी डाउट है सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। सबसे बड़ा डाउट है एग्जाम डेट को लेकर, परीक्षा कब होगी। पिछली बार एंट्रेंस एग्जाम का तीन बार डेट बढ़ाया गया था, तो क्या इस बार भी डेट बढ़ेगा या जो डेट निर्धारित है उसी डेट में परीक्षा होगी? तो चलिए उससे संबंधित न्यूज़ देख लीजिए। परीक्षा कब ली जाएगी, admit card कब जारी होगा, कितना क्या फॉर्म फिलअप हुआ है। और अगर आप बिहार बीएड के लिए फॉर्म फिलअप किए हैं तो अच्छे तरीके से तैयारी करके एग्जाम दीजिए। अगर आप तैयारी करके एग्जाम दीजिएगा, आपके पास बहुत ही सीमित समय बचा हुआ है और तैयारी करके आप एग्जाम देते हैं तो सरकारी सीट पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर सरकारी सीट पर एडमिशन हो जाता है तो मात्र पच्चीस हज़ार रुपये में आपका बीएड दो साल कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके लिए एक एप्लीकेशन पर कोर्स शुरू किए हैं और कोर्स का प्राइस बहुत ही कम है। ये नहीं है कि हज़ार दो हज़ार रुपये आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा। बहुत ही कम प्राइस पर आप बेहतरीन कंटेंट के साथ संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। तो आपके पास अभी सीमित समय बचा हुआ है, तो आप एप्लीकेशन से जुड़ करके कोर्स ज्वाइन कर लीजिए अगर आप संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं। तो चलिए बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा संबंधित न्यूज़ देख लीजिए। यहाँ पर आप न्यूज़ देखिएगा, यह दैनिक जागरण का न्यूज़ है और यहाँ पर सारा कुछ डिटेल्स में देख लीजिए कितना क्या फॉर्म फिलअप हुआ है। फॉर्म की बात करें तो पिछली बार से साठ हज़ार अधिक फॉर्म फिलअप हुआ। इस बार कंपटीशन भी बहुत टफ हो गया है। सीट की संख्या देखिएगा तो पहले जितना था बत्तीस हज़ार सीट, इस बार भी बत्तीस हज़ार ही है, जिसमें सरकारी, प्राइवेट और अर्ध सरकारी, सेमी गवर्नमेंट सभी मिला करके बत्तीस हज़ार टोटल सीट है। और यहाँ पर देखिएगा डिटेल्स न्यूज़ में तो दो वर्षीय बीएड एवं शिक्षा शास्त्री, तो एक यहाँ पर नॉर्मल जनरल बीएड हो गया, दूसरा शिक्षा शास्त्री। जब भी फॉर्म निकाला जाता है दोनों रहता है, जिसमें शिक्षा शास्त्री के लिए बहुत ही कम फॉर्म फिलअप हुआ है, चार सौ पाँच सौ ही लगभग, बाकी जो रहता है नॉर्मल बीएड के लिए। तो नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 का आयोजन का दायित्व ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय एनएमयू को दिया गया। तो आप देखिएगा पिछले तीन चार साल से लगातार एलएनएमयू को ही दिया जाता है बीएड एंट्रेंस एग्जाम लेने के लिए। एलएनएमयू का काम होता है एंट्रेंस एग्जाम लेना, इसके बाद स्टूडेंट का जिस अकॉर्डिंग मार्क्स आता है, फिर इसके बाद ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए फॉर्म फिलअप करवाया जाता है और इसमें कॉलेज का लिस्ट आपको चूज करके देना है। जिस अकॉर्डिंग आपका मार्क्स आएगा उस अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिलेगा। फिर इसके बाद काउंसलिंग होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और उस कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर आप अच्छा मार्क्स ले आते हैं तो सरकारी कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, अगर थोड़ा मार्क्स खराब रहेगा तो अर्ध सरकारी में। और प्राइवेट कॉलेज के लिए भी आपको एंट्रेंस एग्जाम देना ही पड़ेगा और उसमें भी अच्छा मार्क्स चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका जिस जिला में घर है सेम जिला में बगल वाले कॉलेज में एडमिशन हो जाए, तो अगर मार्क्स खराब रहेगा तो फिर दूर में सेंटर होगा और फिर आपको कॉलेज भी करने के लिए जाना पड़ेगा। तो बाकी चीज़ें यहाँ पर देखिएगा, प्रवेश परीक्षा के लिए 25 अप्रैल 2022 से आवेदन शुरू किया गया था और एक महीने का लगभग समय दिया गया था, जिसमें यहाँ पर लेट फाइन के साथ 28 मई तक फॉर्म भरवाया गया। 22 मई तक पहले डेट था, फिर एक सप्ताह और बढ़ा करके 28 मई किया गया और एक दिन करेक्शन का भी टाइम दिया गया था 29 मई 2022 का। और सारा कुछ देखिएगा तो अब फॉर्म भरने की पूरा प्रक्रिया कंप्लीट हो गया। अब admit card ये सब चीज़ें तैयार किया जाएगा।
बाकी चीज़ें यहाँ पर देखिएगा तो रजिस्ट्रेशन जो टोटल हुआ दो लाख चौबीस हज़ार तीन सौ संतावन, जिसमें से फाइनली रूप से कैंडिडेट जो फॉर्म फिलअप किए हैं, सबमिट किए हैं पेमेंट करने के बाद एक लाख इक्यानवे हज़ार पाँच सौ तैंतालीस। पिछली बार मात्र एक लाख बत्तीस हज़ार ही फॉर्म फिलअप हुआ था। आप देखिएगा तो पिछली बार से साठ हज़ार अधिक फॉर्म फिलअप हुआ है। फॉर्म अधिक फिलअप रहने के कारण से कटअप भी आप लोगों को हाई ही देखने को मिलेगा, इसलिए आपको अच्छे तरीके से तैयारी करना पड़ेगा। तो बाकी यहाँ पर देखिएगा कितना किस कैटेगरी से है, तो ज़्यादातर यहाँ पर महिला कैंडिडेट ही है, संतानवे हज़ार चार सौ पंचानवे फीमेल कैंडिडेट है। पुरुष अभ्यर्थियों की टोटल संख्या चौरानवे हज़ार छियालीस। और यहाँ से आप देख लिए, और इस बार क्या किया गया है कि सेंटर में एक चीज़ और बदलाव किया गया है। जो भी यहाँ पर महिला कैंडिडेट है, अगर किसी कॉलेज में एडमिट वहाँ पर एग्जाम सेंटर दिया जाता है तो उस कॉलेज में सिर्फ फीमेल कैंडिडेट का ही सेंटर दिया जाएगा, पुरुष का अलग रखा जाएगा और महिला का अलग। सभी जिला में सेंटर यहाँ पर दिया जाएगा, सभी जिला में नहीं, ग्यारह जिला में दिया गया। और फॉर्म भरते समय सेंटर भी मांगा गया था, चूज करने का ऑप्शन था, जिस अकॉर्डिंग आप ऑप्शन दिए होंगे उसी अकॉर्डिंग आपका सेंटर रहेगा। तो अगर एक सेंटर पर महिला अभ्यर्थियों की संख्या पाँच सौ है तो वहाँ पर सिर्फ महिला ही रहेगा और पुरुष अभ्यर्थियों का अलग अलग सेंटर यहाँ पर बनाया गया। इस पर यह बदलाव किया गया है। और यहाँ पर आप देखिएगा तो महिलाओं का इस कोर्स के प्रति अधिक रुझान लगा है। और आप देखिएगा तो टीचर की भर्ती अभी 2019 में हुई है और इसी साल कंप्लीट हुआ है लास्ट तक, कुछ ही दिन पहले ज्वाइनिंग ये सब प्रक्रिया शुरू किया गया। तो इसलिए अब ज़्यादातर लोग यहाँ पर बीएड से संबंधित इंटरेस्टेड हो गए हैं कि बीएड अगर कर लेते हैं तो कम से कम टीचर में जॉब हो ही जाएगा। और कहाँ क्या सेंटर बनाया गया है तो ग्यारह शहरों में परीक्षा केंद्र बनाया गया है। और इसमें प्रथम वरीयता के आधार पर केंद्रों का चयन के मामले में पटना शहर में टोटल देखिएगा तो चौवन हज़ार चार सौ चालीस। अब ये चौवन हज़ार चार सौ चालीस यहाँ पर पटना अधिक इसलिए चूज किए हैं कि सभी जिला में इसका सेंटर नहीं बनाया गया है। और अगर आपके ज़िला में सेंटर नहीं होगा तो उस कंडीशन में आप पटना चूज किए होंगे, या फिर पटना के बगल वाले जो भी अभ्यर्थी है और जो पटना में रहकर तैयारी करते हैं, ये सभी कैंडिडेट पटना ही चूज किए हैं कि जिससे पटना में सेंटर हो जाए और आसानी से यहाँ पर एग्जाम दे पाए। बाकी यहाँ पर और भी जिला में देख सकते हैं कितना क्या सेंटर यहाँ पर चूज किया गया। तो यहाँ से ये सब चीज़ें देख लिए और यहाँ पर बाकी और जिला का दिया हुआ। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि परीक्षा का जो डेट निर्धारित है तेईस जून, क्या इस डेट में परीक्षा होगी या नहीं? तो यहाँ पर देखिएगा तो तेरह जून से आप admit card डाउनलोड कर सकिएगा। पहले ये डेट पहले ही था और फॉर्म भरने का यहाँ पर अट्ठाईस तक डेट बढ़ाया गया, पहले बाईस तक था तो फिर यहाँ पर एक सप्ताह admit card का डेट बढ़ा दिया गया। तो अब यहाँ पर दस दिनों में admit card ये सब चीज़ें तैयार किया जाएगा और तेरह जून से आप admit card डाउनलोड कीजिएगा दस दिन पहले और तेईस जून को परीक्षा होगी, यानी परीक्षा का डेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। पिछली बार की तरह इस बार बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। आपके पास मात्र बीस दिन का सीमित समय बचा हुआ है, तो आप एप्लीकेशन से जुड़ करके फटाफट कोर्स ज्वाइन कर लीजिए और संपूर्ण तैयारी अच्छे तरीके से सभी विषय का करके एग्जाम दीजिए, जिससे आपका अच्छा रैंक आ जाए और अच्छे तरीके से सिलेक्शन हो पाए। सरकारी कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर सरकारी कॉलेज में नहीं होता है तो कम से कम अर्ध सरकारी में एडमिशन जरूर हो जाएगा अगर आप तैयारी करके दीजिएगा तो। और अर्ध सरकारी में नब्बे हज़ार फी है, सरकारी कॉलेज में पच्चीस हज़ार रुपये फ़ी है दो साल का। और अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन होता है तो उस कंडीशन में आपको डेढ़ लाख रुपये दो साल का देना पड़ेगा फ़ी। तो सारा कुछ यहाँ से आप देख लिए।
और तेईस जून को यहाँ पर परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा का जो टाइम है, शेड्यूल है, ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में दो घंटों की यह परीक्षा है और टोटल इसमें 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा। और अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो परीक्षा केंद्र पर आपको समय से पहुँच जाना है, नौ बजे यहाँ पर कहा गया है और admit card पर भी इंस्ट्रक्शन दिया हुआ रहेगा, उस अकॉर्डिंग आपको फॉलो करना है। अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो ये हेल्पलाइन नंबर है, यहाँ पर विश्वविद्यालय की ओर से जारी किया गया, तो यहाँ से सारा कुछ आप देख लिए। और यहाँ पर बात करते हैं तैयारी से संबंधित, तो तैयारी के लिए आप एप्लीकेशन पर कोर्स ज्वाइन कीजिएगा। तो यहाँ पर कंटेंट सेक्शन में सारा कुछ आपको video reasoning, notes, practice set, previous year, teaching learning, current affairs और भी भी टॉपिक का ये सब चीज़ें मिल जाएगा। तो 120 में से आपको लगभग अगर आप 90 प्लस स्कोर कर लेते हैं, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है और ये भी नहीं है कि क्वेश्चन बहुत टफ पूछा जाता है। अगर आप अच्छे से तैयारी करके दीजिएगा, 90 प्लस स्कोर अगर आपका आ जाता है तो सरकारी कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। और ये परीक्षा जो ली जाएगी ऑफलाइन ओ एम आर सीट पर ली जाएगी। इसके लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और निगेटिव मार्किंग नहीं है, इस चीज़ को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा और सभी 120 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा, किसी भी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है। बाकी आप लोगों को यूट्यूब पर भी जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उससे रिलेटेड वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।